तो कोरोना के दूसरे रूप ने भारत में दस्तक दे दी है लंदन से आए पांच यात्री पॉजिटिव पाए गए हैं ये खत्रे की घंटी है पूरे देश को इस बात से खासी परेशानी हुई है कोरोना के दूसरे स्ट्रेन ने भारत में दस्तक दी है लंदन से कल रात अमरिज सराई एर इंडिया की फ्लाइट के 266 में से पांच यात्रियों की आटी पीसिया टेस्ट कोरोना पॉजिटिव आई है जिने कोविट के सेंटर भेज दिया गया है उनके सैंपल को NCDC में आगे के रिसर्च के लिए भेजा जा रहा है कि कहीं ये ब्रिटेन में फैले दूसरे स्टेन का वारस तो नहीं है नेगेटिव यात्रियों को साथ दिन मैंडेटरी होम कुरेंटीन में रहना होगा डिस्टिक आफिस में जानकारी साजा की जाएगी रोजाना मॉनिटरिंग होगी और छटे दिन सभी का टेस्ट दोबारा किया जाएगा इधर दिल्ली सरकार ने कोरोना के दूसरे स्टेन को देखते हुए एतियात के तौर पर दो हफ़ते में यूके से दिल्ली आय सबी लोगों के घर घर जाकर चेक अप करने का फैसला किया है लंदन और आने जगों से आने वाले करीब 6-7 अजार लोग हो सकते हैं आज से जांच की कारेवाई शुरू हो गई है वाइरस के नए स्ट्रीन से हालात बेकाबू होने के बाद बिटन के कुछ शेहरों में सक्त प्रतिबंद लगाए गए हैं लंदन दक्षिन पूर्व इंग्लैंड और पूर्वी इंग्लैंड में इसके ज्यादा संक्रमन पाए गए हैं डन्मार्क, इतली, फ्रांस, आस्ट्रेलिया और नीदर्लैंड में भी ये मायावी वाइरस मिला है वाइरस के नई अटेक के बाद CSIR अब RT-PCR जांच में तक्नीकी बदलाओ करने पर विचार कर रहा है हमारे साथ CSIR के हेड डॉक्र शेकर मांडे हैं सर सबसे पहले में यह जानना चाहूँगा कि यह new variant है, mutant है, यह new strain है, क्या है अखरी यह फाःस में जो म्यू्टाशन पैज जाते है ए मैं नेंसर की प्रक्रिया होथी है कि hisssur भी ली विविंग और्गनिशम में कि मुटेशन होते रहते हैं वैसे हिस वेरेस में एक मुटेशन होते हैं इसको प्रेंटल जो जहां से शुरू हो अधा होना और दो अलग अलग चीजों में काफी अंतर होना चाहिए वाय से अलग जब अंतर हो जाता है तो उसको अलग प्रेंट करते हैं आड़ी पीसर कैसे होता है कि वायरेस का अपना जो जिनोम कंटेंट है वह अईसा वहां के अफशातर हों का कहना है तो देश में कोरोना के नए अवतार की दह्शत तो है लेकिन वैक्सीन पर आई खुशकबरी ने दिल को सुकून दिया है दिल्ली एरपोर्ट पर कोरोना वैक्सीन के लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई देश में कोरोना के दिन लद गए हैं और कुछ ये दिनों में कोरोना वैक्सीन की पहली खेप आने वाली है इसको लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है दिल्ली एरपोर्ट के CEO विदेह जैपुरियार ने कहा है कि दिल्ली एरपोर्ट ने हमेशा सरकार के साथ कंधा से कंधा म इस प्रोजेक्ट को प्रोजेक्ट संजीवनी का नाम दिया गया है और एरकाफ्ट से लेंडिंग से स्टोरिस तक ले जाने में महज 10 मिनिट का समय लगे इसके लिए भी सारी तैयारिया कर ली गई है पहली खेप के साथ कोरोना के खात्मे का काउंटडाउन शुरू हो जाएगा वैक्सिनेशन का काम शुरू किया जाएगा जिसमें हेल्थ वर्कर, फ्रंट लाइन वर्कर, जैसे पुलिस सफाई कर्मचारी, सेना आधी के लोग शामिल होंगे परवाह देशकी, सोमवार से शुक्रवार, राद दस बजे, टीवी नाइन भारत वर्ष पर